Hello friends, my name is Nadeem and you are watching my YouTube channel Academia. तो आज की इस वीडियो में हम अपना नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम है Panchayati Raj. ठीक है, तो अभी जो हमारी Political Science Class 6 जिसका unit number 3 local government and administration. अब जैसे मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट के तीन लेवल होते थे या होते हैं, नेशनल लेवल, स्टेट लेवल और लोकल लेवल। तो अभी हम इस वाली बुक में लोकल लेवल के बारे में पढ़ेंगे और जो आपकी हायर क्लासेस होंगी उसमें आप नेशनल लेवल और स्टेट लेवल के बारे में पढ़ेंगे। तो ये वाली जो यूनिट है स्पेसिफिकली लोकल गवर्नमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में है, जिसके अंदर हम Panchayati Raj इंस्टीट्यूशंस या फिर Panchayati Raj सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, जो कि हमारा चैप्टर का नाम भी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। अभी जो हमारा चैप्टर नंबर 4 Panchayati Raj चल रहा है, उसके बाद हम रूरल एडमिनिस्ट्रेशन को पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन को पढ़ेंगे, उसके बाद हमारे दो चैप्टर रह जाएंगे, रूरल लाइवलीहुड, अर्बन लाइवलीहुड। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आ, इस वाली वीडियो में बेसिकली हम इसके इंट्रोडक्शन पार्ट को देखेंगे। इंट्रोडक्शन में मैं आपको थीम बताऊंगा कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, इसके बाद जो वीडियो आएगी उसके बाद हम ग्राम सभा के बारे में पढ़ेंगे। ग्राम सभा किसको बोलते हैं, थोड़ा थोड़ा आइडिया मैं इंट्रोडक्शन में भी आपको दे दूंगा ग्राम सभा के बारे में। ठीक है, द ग्राम पंचायत के बारे में पढ़ेंगे हम। इंट्रोडक्शन में मैं ग्राम पंचायत के बारे में भी आपको बताऊंगा और उसके बाद देखेंगे कि 3 लेवल्स ऑफ पंचायत। अगर हम पंचायत की बात करें तो पंचायत के अंदर कौन कौन से 3 लेवल होते हैं जिसके बारे में हम बात करेंगे इस वाले वीडियो लेक्चर में। तो अभी हम इंट्रोडक्शन देखते हैं इस वाले चैप्टर का। तो चैप्टर का नाम है Panchayati Raj. Panchayati Raj से आप क्या समझते हैं, सबसे पहले ये बताइए। आपने अपने माता-पिता के जब बात करते होंगे या फिर जो गांव में बच्चे रहते हैं उनको बहुत ही अच्छे तरीके से पता होगा, जब वहाँ पर इलेक्शंस होते हैं, प्रधान के इलेक्शन होते हैं या फिर सरपंच के इलेक्शंस होते हैं, पंचेस के इलेक्शंस होते हैं, तो उस पूरी की पूरी जो व्यवस्था होती है, जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पर हम गवर्नमेंट को देखते हैं, वो किसके अंडर आता है? वो आता है Panchayati Raj सिस्टम के अंदर। ठीक है, तो जब हम बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पर जाते हैं, विलेज के लेवल पर जाते हैं, तो वहां पर हमको क्या देखने को मिलता है? एक सरपंच देखने को मिलता है, प्रधान देखने को मिलता है, पंचेस देखने को मिलता है, सेक्रेटरी देखने को मिलता है, और जो लोग होते हैं वो ग्राम सभा का हिस्सा बनते हैं। तो पूरे के पूरे जो सिस्टम होता है उस सिस्टम को हम बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पर अगर देखें तो उसको Panchayati Raj सिस्टम के अंडर देखा जाता है। तो यहाँ पर कुछ सवाल उठते हैं जो कि हमको इस वाले वीडियो लेक्चर से या फिर इस वाले चैप्टर में देखने को मिलेंगे। What happen after people elect their representative. अगर हम बात करें जो लोग होते हैं, लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और अपना जो रिप्रेजेंटेटिव होता है, जो लीडर होता है, उसको चुनते हैं, हम आमतौर पर देखते हैं। लेकिन अगर हम गांव की बात करें तो गांव में भी इसी तरीके से इलेक्शंस होते हैं और वहां पर किसको चुनते हैं? वहां पर जो है पंच को चुनते हैं। हर वार्ड का एक पंच होता है और एक सरपंच को चुनते हैं। सरपंच एक तरीके से कह सकते हैं उस पूरी पंचायत का हेड होता है। ठीक है, सरपंच।
तो पंच और सरपंच को चुनते हैं, ये इन, इन दोनों को तो इलेक्ट किया जाता है, और जो गवर्नमेंट के द्वारा जो अपॉइंट किया जाता है उसको बोलते हैं सचिव। सचिव कौन होता है? ये गवर्नमेंट ऑफिसर होता है जो कि अपॉइंट किया जाता है, ये इलेक्ट नहीं किया जाता, ठीक है। फिर हम देखेंगे हाउ आर डिसीजंस मेड। अगर हम Panchayati Raj इंस्टीट्यूशन की बात करें, ठीक है, तो वहां पर जो है किस तरीके से डिसीजन लिए जाते हैं। अगर मान लो कोई गांव में कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, कोई सीवेज की प्रॉब्लम है या फिर कोई रिवर की प्रॉब्लम है, तो वहां पर जो डिसीजंस लिए जाएंगे वो किस तरीके से लिए जाएंगे, वहां का जो प्रोसेस होगा गांव का वो किस तरीके से होगा, ठीक है। और अगर हम बात करें let's look at how this take place in rural area. अब हम इन दोनों चीज़ों को कहाँ पर इसको कनेक्ट करेंगे, रूरल एरिया में देखेंगे। ये रूरल एरिया यानी कि जो गाँव का जो विलेज होता, जो विलेज होता है, विलेज के एरिया में देखेंगे कि वहाँ पे जो डिसीजंस जो हैं वो किस तरीके से लिए जाते हैं और जो रूरल एरिया में जो है जो रिप्रेजेंटेटिव जो चुनकर आते हैं वो क्या करते हैं, ठीक है। So here we look at gram sabha. यहाँ पर आप एक ग्राम सभा देख सकते हैं, ये ग्राम सभा है। यहाँ पर जो है स-, जो पंचायत जो लगी हुई है, यहाँ पे एक सरपंच है, पंच हैं जो कि इलेक्ट किए जाते हैं। ये सारे के सारे क्या हैं, एक तरीके से एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं, यानी कि इनके हाथ में पावर होती है जो भी डिसीजन लिया जाएगा उसको इंप्लीमेंट करने के लिए और डिसीजन लेने के लिए। और ये कौन है, ये है गांव के लोग जो कि 18 वर्ष से यानी कि 18 ईयर से ऊपर होते हैं। ये सारे के सारे जब, अ, इस सभा में आते हैं तो इस पूरी की पूरी जो सभा है, इस पूरी सभा को क्या बोलेंगे, इस पूरी सभा को बोलेंगे ग्राम सभा, जिसमें इलेक्टेड मेंबर भी होंगे और गांव के लोग भी होंगे। तो इसको बोलेंगे ग्राम सभा, ठीक है, जो कि हमको कहाँ देखने को मिलती है, रूरल एरियाज में, यानी कि विलेज लेवल पर देखने को मिलेगी, ठीक है। So which is a meeting where people directly participate. अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। 6 लोग नहीं होते, पूरा का पूरा यहाँ पर गांव होता है एक तरीके से अगर देखा जाए, जो भी 18 वर्ष से ऊपर होते हैं। यहाँ पर पिक्चर में कम लोग दिखाए गए हैं। तो ये जो लोग हैं ये देखो यहाँ पर डायरेक्ट पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहाँ पर कोई इशू होगा, फॉर एग्जाम्पल मान लो वोटर से रिलेटेड कोई इशू, इशू यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है कि वोट, वो, वोटर की जो है काफ़ी ज़्यादा कमी है गाँव के अंदर, तो यहाँ पर देख लिए, यहाँ पर देखिए जो लोग हैं यहाँ पर डायरेक्ट पार्टिसिपेट कर रहे हैं अपनी जो सरकार है वहाँ की, जो एक तरीके से कह सकते हैं, अ, ग्रास रूट लेवल पे जो गवर्नमेंट वहाँ पर काम कर रही है, ठीक है। And seek answers from their elective representatives. और यहाँ पर डिस्कशन होता है, ये कुछ क्वेश्चन पूछते हैं जो ग्राम सभा के जो मेंबर होते हैं, ठीक है, जो लोग होते हैं वो, अ, क्या करते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं, कोई भी इशू होता है उस इशू को रेज करते हैं, और यहाँ पर जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो उसका आंसर देते हैं। यहाँ पर सरपंच हो सकते हैं या फिर पंच हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। यहाँ पर एक अच्छा हेल्दी डिस्कशन हो रहा है और ये जो है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती कह सकते हैं हमारे गाँव लेवल पर। इस तरीके से डेमोक्रेसी जो है क्या करती है, फ्लरिश करती है। डेमोक्रेसी का एक्टिव एग्जाम्पल यहाँ पर देखने को मिलता है Panchayati Raj इंस्टीट्यूशन में। तो हमने देखा कि यहाँ पर रूरल एरिया में जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो किस तरीके से काम करते हैं और वो जो डिसीजन किस तरीके से लेते हैं। ग्राम सभा एक मीटिंग होती है जिसमें लोग और इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव दोनों काम करते हैं। I hope कि आपको इतना यहाँ पर समझ में आ गया है, ठीक है। अब यहाँ पर एक कुछ एक पिक्चर दी गई है, it's a special day today. यहाँ पर एक स्पेशल डे है। स्पेशल डे क्यों है? क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट मीटिंग होने जा रही है ग्राम सभा की, ठीक है। Everyone rushing to get to the Gram Sabha, सभी जो लोग हैं वो कहाँ जा रहे हैं? वो ग्राम सभा की ओर जा रहे हैं। Do you know why? आप आ, सारे के सारे जो लोग हैं वो ग्राम सभा में क्यों जा रहे हैं? क्योंकि the Gram Sabha is holding its first meeting. अब यहाँ पर क्या दिया गया है? यहाँ पर एक फर्स्ट मीटिंग है, यानी कि जो इलेक्शन हुए थे ग्राम पंचायत के, तो यहाँ पर जो ग्राम पंचायत जो चुनकर आई थी, ये सारे के सारे कौन है? ग्राम पंचायत के मेंबर हैं, जो कि इलेक्टेड मेंबर हैं, ठीक है। यहाँ पर कह सकते हैं ये सरपंच है बीच में, और ये सारे एक दो तीन चार पंच, ये पांच पंच हैं, ठीक है। तो एक हो गया सरपंच जो कि बीच में हम कह सकते हैं, और ये सारे के सारे कौन है? ये पंच हैं, ठीक है। ये इलेक्शन में जो है जीत कर आए हैं, यानी कि इनको लोगों ने चुनकर यहाँ पर भेजा है। तो इन, इन्होंने जो है फर्स्ट मीटिंग कंडक्ट किया है, और फर्स्ट मीटिंग जब ये कंडक्ट कर रहे हैं तो वहां पर जितने भी गांव के लोग हैं जो कि 18 वर्ष से ऊपर हैं वो यहाँ पर सारे जा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर एक स्पेशल डे माना गया क्योंकि ये फर्स्ट मीटिंग है आफ्टर इलेक्शन, ठीक है। The Gram Sabha is the Gram Sabha, Gram Sabha किसको बोलते हैं? A meeting of all adults. अब ऑल एडल्ट्स यानी कि 18 वर्ष से ऊपर। A meeting of all adults who live in the area covered by a panchayat, ठीक है। अब पंचायत किसको बोलते हैं? पंचायत एक विलेज की भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल मान लो ये एक विलेज है, ठीक है, तो एक विलेज की भी पंचायत होती है, और दो या दो से कुछ जो विलेज हैं उन उनको जोड़कर भी दो से दो, दो या दो से अधिक भी गांव जोड़कर एक पंचायत बन सकती है, ठीक है। वो उस पॉपुलेशन पर डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल ये गांव के, मान लो गांव के इतने लोग हैं यहाँ पर, एक गांव के लोग हैं, और इन्होंने ये इन इलेक्टिव जो पंचायत के जो मेंबर्स हैं इनको इलेक्ट करके यहाँ पर भेजा है। तो ये एक ही गांव के जो है क्या कह सकते हैं, एक पंचायत है, ठीक है। पंचायत के अंडर आएंगे ये सारे के सारे लोग, ठीक है, ये पंचायत के अंडर आएंगे। तो जितने भी यहाँ पर एडल्ट हैं वो यहाँ पर मीटिंग को अटेंड करेंगे, उसको बोलेंगे Gram Sabha. This could be only one village, एक विलेज भी हो सकता है ग्राम पंचायत में, और few villages in some states. अगर हम कुछ स्टेट्स की बात करें, as in the example above, a village meeting is held for each village, ठीक है। So anyone who is 18 years old और more and who has the right to vote. अब यहाँ पर बताया गया कि जो 18 साल से ऊपर होते हैं या फिर 18 साल के होते हैं और जिनके पास राइट टू वोट होता है वो इस ग्राम सभा का मेंबर कहलाता है, गांव का जो निवासी होता है, ठीक है, is a member of Gram Sabha. अब हम यहाँ पर एक विलेज है हरदास विलेज। अब हरदास विलेज की हम स्टोरी देखेंगे, वहां पर देखेंगे कौन कौन से इश्यूज हैं, वहां पर देखेंगे ग्राम सभा किस तरीके से लगती है और जो सरपंच हैं, जो पंचायत के जो मेंबर्स हैं वो किस तरीके से डिसीजंस लेते हैं और एक हेल्दी डिस्कशन किस तरीके से होता है ग्राम पंचायत में। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। हरदास विलेज का एग्जाम्पल लेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में जब हम ग्राम सभा के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे।
So Hardas village are keen to find out what their new panchayat leaders have planned for the village. अब विलेज के लिए ये पंचायत लीडर्स क्या करते हैं, ये डेवलपमेंटल प्रोग्राम जो होते हैं, कोई भी इशू होता है, ठीक है, उसको रेज करते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। कोई भी पानी की स्केरसिटी होती है या फिर इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड कोई भी इशू होता है, ये सारे यहाँ पर वेलफेयर, अ, जो डेवलपमेंटल प्रोग्राम होते हैं उनके लिए यहाँ पर डिस्कस करते हैं और पॉलिसीज बनाते हैं। तो ठीक है, ये था यहाँ पर इंट्रोडक्शन कि हम इस वाले चैप्टर में क्या पढ़ने जा रहे हैं। अब इसके बाद जो है हम यहाँ पर, अ, ग्राम सभा के बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, उसके बाद ग्राम पंचायत, फिर 3 लेवल्स ऑफ पंचायत के बारे में पढ़ेंगे। I hope कि आपको इतना समझ में आ गया है कि हम Panchayati Raj में किस लेवल की बात कर रहे हैं और ग्राम सभा क्या होती है, ग्राम पंचायत क्या होती है। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया। So have a good day ahead, bye bye.